हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर के अंदर केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर से हम लोग क्वेश्चंस देख रहे हैं कि किस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हम यहाँ पर करेंगे Lewis structure को। ठीक है, जो भी आप इसको प्रोनाउंसिएशन करना चाहते हो। ठीक है, तो देखो Lewis structure के अंदर आपके पास C O three two negative है, S O four two negative है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और पेपर में पूछे जा चुके हैं। एन ओ थ्री नेगेटिव आपके पास है, एन ओ आपके पास है, ओ थ्री आपके पास है और एन ओ टू आपके पास है। तो एक एक करके सबका Lewis structure देखते हैं कि किस तरह से लिखा जाएगा। देखो बेटा बहुत ईजी है। आपके पास सी ओ थ्री, सबसे पहले देखो C O three two negative आपके पास है, तो देखो कार्बन आपका क्या है, as a central metal atom है। अब तीन ऑक्सीजन आपके पास है, अब तीन ऑक्सीजन यहाँ पर है। ठीक है, ओवरऑल चार्ज कितना है, टू नेगेटिव चार्ज है। तो यहाँ पे एक ऑक्सीजन है वो डबल बॉन्ड की तरह होगी, बाकी आपके पास क्या है, सिंपल सिंगल बॉन्ड की तरह। क्यों है वो देखो, कार्बन की टोटल वैलेंसी बेटा कितनी होती है, चार होती है। ठीक है, अगर एक डबल बॉन्ड होगा, दो वैलेंसी यहाँ पर हो जाएगी, तो अगली वैलेंसी आपके पास सिंगल बॉन्ड के साथ होएगी। इतना समझ आया? अब देखो आपको बाकी क्या करना है, इलेक्ट्रॉन्स लगाने हैं। ठीक है, ध्यान में रखना, अगर ऑक्सीजन आपका एज अ डबल बॉन्ड होगा तो हमेशा दो लोन पेयर आपके पास लगेंगे, और अगर सिंगल बॉन्ड में है तो तीन लोन पेयर आपको लगाने हैं। तो बहुत ईजी है, इस बात का ध्यान रखो, ज्यादातर सारे क्वेश्चन इसी पैटर्न से हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आपका Lewis structure हो गया C O three two negative का। इसके बाद देखो अगर आपके पास P O four three negative आपके पास है, कैसे होगा, देखो फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस के साथ चार ऑक्सीजन है, फिर से फॉस्फोरस चार ऑक्सीजन होगा तो ऑब्वियस ही बात है टेट्राहेड्रल शेप का आपके पास रहेगा। ठीक है, अब देखो यहाँ से फिर से आपके पास फॉस्फोरस किसका होता है, नाइट्रोजन फैमिली का होता है। अब वैलेंसी नाइट्रोजन आपके पास फॉस्फोरस की कितनी बनेगी, पांच आपके पास बनेगी। अब देखो पांच रहेगी तो अगर एक ऑक्सीजन आपका डबल बॉन्ड पे रहेगा, दो वैलेंसी यहाँ पर हो जाएंगी, बाकी तीन बचेंगी, तो बाकी के तीनों बॉन्ड आपके पास क्या रहेंगे, सिंगल बॉन्ड रहेंगे। ओवरऑल चार्ज देखो कितना है, थ्री नेगेटिव है, तो ओवरऑल चार्ज आपने क्या दिखा दिया, थ्री नेगेटिव दिखा दिया। अब देखो इलेक्ट्रॉन्स को कैसे दिखाओगे, फिर से ऑक्सीजन डबल बॉन्ड वाला है तो आपको क्या दिखाना है, दो लोन पेयर, सिंगल बॉन्ड वाला है तो यहाँ पे तीन लोन पेयर को आपको लगा देना है। ज्यादा अभी क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं तो यहाँ पर पूरा कंसेप्ट यहाँ पर मैं आपको नहीं बताऊंगी कि पूरा पैटर्न क्या होता है, कि पहले total number of valence electron देखते हैं, नेगेटिव या पॉजिटिव चार्ज को जो आ, आ, को उसमें ऐड ऑन करते हैं, स्केलेटन स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो उस पर हम नहीं जा रहे हैं, सीधा क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है उस पर बात करेंगे। ठीक है, तो देखो उसके बाद देखो C O three two negative हो चुका है, फॉस्फेट आपके पास हो चुका है, सल्फेट की बारी है।
ठीक है। अब देखो सल्फेट के अंदर क्या है, सल्फर है, सल्फर के साथ चार ऑक्सीजन आपके पास है, आपके पास सल्फर लगाओगे, चार है, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर के अंदर जाएगा, दो oxygen as a double bond जाएंगी बेटा, दो आपके पास क्या जाएंगी, सिंगल बॉन्ड में जाएंगी। ओवरऑल चार्ज कितना, टू नेगेटिव। वापस से दो डबल बॉन्ड है, दो लोन पेयर, दो डबल बॉन्ड आपके पास डबल बॉन्ड है, आपके पास दो लोन पेयर, सिंगल वाले पे क्या कराओगे, तीन तीन आपके पास लोन पेयर दिखा दोगे, तो ये इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा। अब देखो एन ओ थ्री नेगेटिव का आपके पास है, तो नाइट्रोजन के साथ तीन ऑक्सीजन है, एक दो और तीन आपके पास, ठीक है। तो वापस से क्या होगा, नाइट्रोजन के पास कितना जाएगा, दो यहाँ पे, एक आपके पास नाइट्रोजन डबल बॉन्ड के साथ जाएगा, बाकी दोनों क्या जाएंगे, सिंगल बॉन्ड के साथ जाएंगे। तो वापस से इलेक्ट्रॉन्स को दिखाओ, डबल वाले के पास चार दिखाना है और बाकी के पास क्या दिखाना है, छः छः आपको इलेक्ट्रॉन्स दिखाने हैं, मतलब तीन लोन पेयर दिखाने हैं। और ओवर ओवरऑल चार्ज कितना आएगा, निगेटिव आपके पास आएगा, ठीक है। एन ओ आपके पास है, एन ओ का सिंपल है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में है, डबल बॉन्ड दिखाएंगे। ये बेसिकली एक्सेप्शन के अंदर हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। किसमें आता है, ऑड इलेक्ट्रॉन काउंट के अंदर ये आता है। नाइट्रोजन का आपके पास एक दो आपके पास तीन चार पांच आपके पास, ठीक है। ऑक्सीजन के पास दो लग गया है तो बाकी दो लोन पेयर आपने लगा दिए, ये एन ओ का आपके पास होता है। इस तरह से एन ओ टू आपके पास है, ये भी आपके पास ऑड इलेक्ट्रॉन काउंट के अंदर आता है। नाइट्रोजन के पास दोनों ऑक्सीजन दिखा दिया, एक डबल बॉन्ड एक सिंगल बॉन्ड, तो ऑक्सीजन के पास डबल बॉन्ड है तो चार आपके पास इलेक्ट्रॉन, मतलब दो लोन पेयर आ गए, सिंगल बॉन्ड है तो तीन लोन पेयर आपने दिखा दिए, ठीक है। अब बात आती है नाइट्रोजन की। नाइट्रोजन के अंदर टोटल कितना दिखाओगे, दो यहाँ पर आ गया, एक यहाँ पर आ गया, तो ऊपर क्या बचेगा, एक लोन पेयर आपको, एक इलेक्ट्रॉन बेसिकली आपको यहाँ पे दिखाना है, ठीक है। अब देखो ओ थ्री का आपके पास, ओ थ्री के लिए तीन ऑक्सीजन को लगा दिया, एक डबल बॉन्ड में एक सिंगल बॉन्ड में, ठीक है। डबल बॉन्ड वाले के ऊपर क्या आ जाएगा, आपके पास दो लोन पेयर आ जाएंगे, ये हम बार बार पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब इसी के साथ मैं एक क्वेश्चन और बता देती हूँ, कभी कभी आपसे पूछा भी है पेपर के अंदर कि फॉर्मल चार्ज आपके पास कैसे निकालते हैं। फॉर्मल चार्ज इसी क्वेश्चन के अंदर अगर मैं बात करूं, ठीक है, पेपर में आ भी रखा है, तो देखो यहाँ पर देखो ऑक्सीजन क्या है बेटा, as a double bond. Oxygen का नेचर क्या होता है, आपके पास फॉर्मल चार्ज बहुत इजीली निकलता है। छोटा सा कंसेप्ट ध्यान में रखो बस, जैसे मैं बोल रही हूँ ध्यान से सुनना। देखो ऑक्सीजन का काम क्या है, डबल बॉन्ड बनाता है आपके पास। नाइट्रोजन है क्या बनाता है, ट्रिपल बॉन्ड आपके पास बनाता है। तो अगर इसका बॉन्ड ऑर्डर दो है तो अगर दो होगा तो आपके पास फॉर्मल चार्ज जीरो हो जाएगा, कम ज्यादा होगा तो उस हिसाब से फॉर्मल चार्ज को लिखा जाता है। कैसे देखो, ये वाला ऑक्सीजन मेरे पास है जिसको मैंने हाईलाइट किया है, इस ऑक्सीजन के पास क्या है, डबल बॉन्ड है, और ऑक्सीजन का काम क्या है, डबल बॉन्ड बनाने का ही है स्टेबल फॉर्म में, तो दो ही इसने बना रखे, तो फॉर्मल चार्ज कितना जाएगा, जीरो आपके पास जाएगा। बात समझ में आ रही है?
ठीक है, आपके पास कितना जाएगा फॉर्मल चार्ज इस वाले ऑक्सीजन के पास, इसको नंबर वन दे लो, वन ऑक्सीजन के पास आपके पास क्या है, फॉर्मल चार्ज जीरो आ गया। अब देखो टू के पास ध्यान से देखना, आपके पास दो बॉन्ड और एक तीसरा बॉन्ड, तीन बॉन्ड है। ठीक है, ऑक्सीजन के पास तीन बॉन्ड है, लेकिन होने कितने चाहिए थे, दो। तो दो में से तीन में से क्या करना पड़ेगा, एक कम करना पड़ेगा, और कम करने के लिए क्या लगाते हो, पॉजिटिव चार्ज लगाते हो ना। आपके पास chemistry के अंदर अगर पॉजिटिव वन चार्ज है, इसका मतलब एक बॉन्ड, एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है, दो पॉजिटिव है तो इसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन दे रहा है, नेगेटिव चार्ज है तो मतलब इलेक्ट्रॉन को ले रहा है। तो यहाँ पर देखो सीधी सी बात है, इसने तीन बॉन्ड यहाँ पे बनाए हैं, होना क्या चाहिए था, दो बॉन्ड होना चाहिए था, तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्लस वन करना पड़ेगा। सेम मैनर में अगर मैंने थर्ड वाले ऑक्सीजन की बात की है आपके पास, तो थर्ड वाले के अंदर ध्यान से देखो, इस ऑक्सीजन के पास सिंगल बॉन्ड है। ठीक है, होना क्या चाहिए था, डबल, मतलब इसको एक और चाहिए, एक और चाहिए तो चार्ज कितना जाएगा, माइनस वन जाएगा, और यही इसका क्या होता है, फॉर्मल चार्ज होता है। ये सबसे सिंपल तरीका होता है फॉर्मल चार्ज को फाइंड आउट करने का। तो आज के इस लेक्चर के अंदर आपका जो क्वेश्चन नॉर्मली मिलता है Lewis structure से और फॉर्मल चार्ज कैसे निकालते हैं वो मैंने आपको बताया है। ठीक है, इसी के बिहाफ पर आपके पास काम करता है Resonating structure. तो एक बार Resonating structure भी ध्यान से देख लो फटाफट से। देखो बेटा, आपके पास थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, आपके पास है Resonating structure. आपके पास एग्जाम्पल देखो, सबसे पहले एन ओ थ्री नेगेटिव का कर लेते हैं। अब देखो एन ओ थ्री का हमने निकालना देखा है, पहले स्ट्रक्चर बनाओ, नाइट्रोजन है, तीन ऑक्सीजन है, तीन ऑक्सीजन लगा दिए। कैसे होगा, नाइट्रोजन आपके पास है, एक डबल बॉन्ड में होगा, बाकी सिंगल वाले होंगे, ये अभी अभी हमने सीखा है। आपके पास क्या बनेगा, यहाँ पे दो लोन पेयर, यहाँ पे आपके पास तीन लोन पेयर, यहाँ पे आपके पास क्या होंगे, तीन लोन पेयर। ठीक है, अब देखो ध्यान से देखना, सारा का सारा ओवरऑल नेगेटिव चार्ज बेसिकली आपके पास होगा। अब इसी का Resonating structure बनाना है। Resonating structure के अंदर बेसिकली आपको क्या करना है, डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स करना है। ये आपके पास पाई इलेक्ट्रॉन्स है, ये डीलोकलाइज्ड कर रहे हैं। आपको पोजीशन है इस पाई इलेक्ट्रॉन की, देखो ये सिंगल है, ये एक पाई आपके पास बॉन्ड है, तो इस पाई बॉन्ड को एक बार आपने यहां दिखा दिया वन पे, एक बार टू पे दिखा दो, एक बार तीन पे दिखा दो, तो इनको अलग अलग पोजीशंस में शिफ्ट कर दो, वही आपके पास Resonating structure बन जाएगा। देखो कैसे, अब मैंने वन को ऊपर रखा है डबल बॉन्ड को, अब मैंने नाइट्रोजन पे क्या कर दिया, टू पोजीशन पे डबल बॉन्ड कर दिया, बाकी पे क्या रहेगा, सिंपल सिंपल आपके पास रहेगा, ओवरऑल नेगेटिव चार्ज आपके पास रहेगा। ठीक है, आपके पास ये क्या बन जाएगा, अगला रेजोनेटिंग। नेक्स्ट वाले पे क्या करोगे, डबल बॉन्ड को तीन पोजीशन पे रख दो, तो नाइट्रोजन कहाँ जाएगा, डबल, यहाँ पे क्या जाएगा, सिंगल सिंगल जाएगा, ओवरऑल नेगेटिव चार्ज।
ठीक है, तो ये आपके पास रहेगा। अगर हम इस इस कंपाउंड को ध्यान से थोड़ा सा देखें तो हम यहाँ पर एक चीज और बता देती हूँ आपको लगे हाथ। देखो ये बॉन्ड आपके पास है, नाइट्रोजन की जो वैलेंसी होती है तीन बॉन्ड बनाने की होती है, ठीक है। यहाँ पे कितने बनते हैं, चार बनते हैं जनरली, ठीक है। अगर चार बनते हैं तो यहाँ पर हमेशा पार्शियली पॉजिटिव चार्ज आपके पास क्या करता है, एग्जिस्ट करता है बेटा, ठीक है। बाकी अभी आप ज़्यादा टॉपिक्स के अंदर मत जाइए, अभी आप सिंपल समझिए कि आपको क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना है। ये सिंपल रिवीजन हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। एक और दिखा देती हूँ, S O four two negative का दिखा देती हूँ। S O four two negative के अंदर वापस से अभी अभी हमने स्ट्रक्चर बनाया था, ये हमारे पास स्ट्रक्चर था, ठीक है। ओवरऑल चार्ज कितना, टू नेगेटिव। कैसे बनेगा, जहां पर डबल बॉन्ड है वहां पर आप सिंगल कर दीजिए। देखो डबल बॉन्ड दोनों क्या है, एक दूसरे के आसपास है, अगल बगल में है, इनको अलग अलग कर दीजिए। एक को आपने डबल बॉन्ड को यहाँ पे कर दिया, ठीक है, बीच में आपने सिंगल रख दिया, ये डबल बॉन्ड कर दिया, दो एक पोजीशन और ये वाली डिफरेंट पोजीशन। तो ये क्या है आपके पास, Resonating structure बेसिकली है, ठीक है। आपने एक को यहाँ कर दिया, इनको पोजीशंस को कर लो, वन टू थ्री फोर, आपका वन और टू एक साथ था। अब आपने क्या किया, टू और फोर वाला किया, ठीक है, दो और फोर पे आपने क्या किया, डबल बॉन्ड को शिफ्ट किया। आगे आपका क्या कर दीजिए, तीन और चार पे कर दीजिए। आपके पास सिंपल है, आपके पास यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड, ये आपके पास डबल, ये आपके पास डबल। आपने क्या किया, तीसरे और चौथे के बीच में कर दिया। आगे आप क्या कर कर दीजिए, सेकंड और थर्ड के बीच में कर दीजिए अगली पोजीशन पे, तो वो फिर से क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपके पास है। ये सेकंड और ये आपके पास क्या है, थर्ड है। ओवरऑल चार्ज कितना, टू नेगेटिव। तो ये सारे के सारे क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं। जो अभी अभी हमने लिवाइस स्ट्रक्चर पढ़ा है, वहां पे इलेक्ट्रॉन्स को दिखाया है, उसी का ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है। मतलब वहां पर पाई इलेक्ट्रॉन्स का डीलोकलाइजेशन आप लोगों को दिखाना है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट था। अभी हमने लिवाइस स्ट्रक्चर को पढ़ा है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को बेसिकली पढ़ा है, और यहाँ पर फॉर्मल चार्ज को कैसे निकाला जाता है वो भी हमने यहाँ पे पढ़ा है, ठीक है। इसी के साथ एक छोटा सा क्वेश्चन और हम यहाँ पे कर लेते हैं, वो आपके पास है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। अगले लेक्चर के अंदर एम ओ टी के सारे क्वेश्चंस को देखेंगे, पेपर में किस तरह के क्वेश्चंस हम लोग हमसे पूछता है। उससे लेक्चर अगले लेक्चर के अंदर हम हाइब्रिडाइजेशन का देखेंगे, सारे के सारे क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर के, तो ध्यान से आप लोग उस वीडियो को जरूर देखना। अब देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की बात करते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग बेसिकली होता क्या है, हाइड्रोजन के साथ या तो फ्लोरीन या फिर ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन, इन तीनों के साथ अगर आपके पास हाइड्रोजन के साथ इंटरेक्शन हो रही है तो वो बेसिकली हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है। आपके पास यहाँ पर दो कंडीशंस आपके पास होती हैं कि जो फ्लोरीन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, मतलब हाइड्रोजन के साथ जो भी आपके पास बॉन्ड बनेगा उसका साइज क्या होना चाहिए, छोटा साइज होना चाहिए, और उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए, ठीक है ना बेटा। आपके पास देखो हाइड्रोजन, अगर हम फैमिली में देखते हैं, आपके पास फ्लोरीन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, सारे के सारे क्या है, एक ही रो के आपके पास हैं, जिनका साइज छोटा है। इसी फैमिली में बाकी एलिमेंट्स के साथ अगर मान लिया फॉस्फोरस है, उसके साथ हाइड्रोजन का बॉन्ड बन रहा है, तो वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग कभी भी आपके पास नहीं होगा। हाइड्रोजन बॉन्ड सिर्फ किसके साथ बनता है, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन का जब हाइड्रोजन के साथ इंटरेक्शन होती है, सिर्फ तभी आपके पास हाइड्रोजन बॉन्डिंग बेसिकली बनता है। ठीक है, तो यहाँ पर दो कंडीशन जरूरी है कि जो साथ में हाइड्रोजन के एटम जुड़ता है बॉन्ड के लिए, उसका साइज छोटा होना चाहिए और उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए। और यहाँ पे फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का साइज भी छोटा है और इनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो भी बेटा क्या है आपके पास बहुत ज्यादा हाई है। ठीक है, तो एक आपसे ये पूछता है, यहाँ से एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि क्वेश्चन मैं आपको क्वेश्चन ही लिखवा देती हूँ। क्वेश्चन आपके पास था list two main conditions, two main conditions for forming hydrogen bond. ठीक है, आपसे मिड टर्म के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो आंसर में, फर्स्ट लिख सकते हो small size of electronegative atom, second पे आप लिख सकते हो high electronegativity of the atom bonded to the hydrogen atom, जो अभी अभी हमने सीखा है। अगला जो यहाँ से क्वेश्चन आता है वो ज्यादातर सारे क्वेश्चन यहाँ पर जो आपको देखने को मिलेंगे वो सारे के सारे बेटा आपके पास रीजनिंग क्वेश्चन होते हैं। जैसे आपके पास एक क्वेश्चन आता है which one of the, मैं सारे क्वेश्चन एक एक टाइप के आपको बता देती हूँ, which one has high boiling point and why. आपको दो ऑप्शन दिए हैं पेपर के अंदर, ए पे आपको दिया है इथाइल alcohol, ठीक है, सेकंड पे आपको दिया गया है di methyl ether. One mark का क्वेश्चन है। देखो रीजनिंग क्वेश्चन जितने भी आते हैं एक पार्ट के अंदर दो दो तीन तीन क्वेश्चन दिए हुए होते हैं और सारे क्वेश्चन बेटा एक नंबर के हैं, तो आपको बहुत लंबा लंबा एक्सप्लेनेशन नहीं देना है, टू the point answer देना है। ठीक है, आपका आपके पास देखो यहाँ पर इथाइल alcohol है, यहाँ पर मिथाइल डाई मिथाइल ईथर आपके पास है। alcohol के अंदर हमने पढ़ा है हमेशा क्या होती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। ठीक है, और डाई मिथाइल ईथर के अंदर किसी भी तरह की हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपके पास नहीं है। अब हमें पता है क्योंकि इथाइल alcohol के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है और हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड आपके पास बनता है।
ठीक है, अगर बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा तो जब आप इसका बॉइलिंग पॉइंट अचीव करना चाहोगे तो वो क्या आएगा, ज्यादा आएगा ना, क्योंकि बॉन्ड लेट टूटेगा आपके पास, तो इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट भी आपके पास क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। तो आपको सिंपल सा आंसर देना था कि दोनों में से हाई बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा, ए का आपके पास होगा, बी से ज्यादा होगा। क्यों होगा? क्योंकि ए के अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, बी के अंदर किसी भी तरह की हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपके पास नहीं होती। बस आपको आंसर के अंदर इतना ही लिखना था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, यहाँ पे आपसे पूछा गया है सेकंड, अगला अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन था why does why does formic acid formic acid exist as dimer. आपको हर क्वेश्चन देखना है बेटा, आपको इन्हीं में से कोई क्वेश्चन है पेपर के अंदर मिलेगा इस बार। ठीक है, what are what is its one consequences, ये दो नंबर का क्वेश्चन था। पहला आपको रीजन बताना था कि आपके पास फॉर्मिक एसिड डाइमर क्यों बनाता है और उसका एक कॉन्सिक्वेंसेस आपको बताना था। ठीक है, तो देखो सबसे पहले ये फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड का मतलब क्या है, H C O O H. H C O O H को कैसे लिखा जाता है आपके पास, आ, पेन ले लेते हैं एक बार, ब्लू ले लेते हैं। देखो H C O O H को कैसे लिखा जाता है, ये H carbon, एक कार्बोनिल आपके पास होता है, ये आपके पास O H है। अगला भी देखो, इधर कार्बन डबल बॉन्ड O, इधर आपके पास O H है, इधर आपके पास क्या है, H है। अब देखो इसका ऑक्सीजन कार्बोनिल का, एक कार्बोनिल का ऑक्सीजन, एक का अल्कोहलिक का हाइड्रोजन, इनके बीच में आपके पास इंटरेक्शन होती है। ठीक है, यहाँ पर ऑक्सीजन है और इधर आपके पास क्या है, हाइड्रोजन है, इनके बीच में आपको क्या मिलती है, इंटरेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। मतलब यहाँ पे बेसिकली बन क्या रहा है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रहा है, और इस तरह से हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रहा है तभी आपके पास जो डाइमर, आपके पास फॉर्मिक एसिड है वो डाइमर की तरह एग्जिस्ट करता है। ठीक है, आप यहाँ लिख सकते हो due to the hydrogen bonding, due to the hydrogen bonding it has larger size. इसने बोला है ना एक कॉन्सिक्वेंसेस बताओ, ये डाइमर की तरह फॉर्म करता है। डाइमर अगर बनेगा तो पहले इतना सा मॉलिक्यूल था छोटा सा, अब दो अगर आपस में एग्जिस्ट हो गए हैं तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से क्या हुआ है कि साइज बड़ा हुआ है। तो आप लिखोगे due to the hydrogen bonding it has the larger size, as well as you can write also that is the larger आपके पास मॉलिक्यूलर मास। तो यही आपके पास कोई भी एक कॉन्सिक्वेंसेस है वो आपको यहाँ पे एड ऑन करना था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाइड्रोजन बॉन्डिंग से क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, कई बार पेपर के अंदर रिपीट हुआ है। देखो इसने बोला है एक्सप्लेन, और बहुत सारे बच्चे छोड़कर आते हैं इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखना बेटा। Explain why ortho hydroxy benzaldehyde. Question को देख के डर लगेगा लेकिन क्वेश्चन बहुत इजी है। Explain why ortho hydroxy benzaldehyde is a liquid is a liquid at room temperature while para hydroxy para hydroxy benzaldehyde benzaldehyde is a high melting melting solid. ठीक है, ये क्वेश्चन बेसिकली आपसे पूछा गया था पेपर के अंदर, आपको इसका आंसर बताना है। देखो हो क्या रहा है, एक आपके पास ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड है, एक पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड है। देखो सबसे पहले बेंजल्डिहाइड है, बेंजल्डिहाइड बना लो, ये आपके पास बेंजल्डिहाइड है, ठीक है। ऑर्थो हाइड्रोक्सी का मतलब एक में OH यहाँ पर है और एक में आपके पास OH कहाँ पर है, पैरा पोजीशन पर है, ठीक है। अब देखो जब मैं ऑर्थो की बात करती हूँ बेटा, ऑर्थो के अंदर हो क्या रहा है, इसको एक बार रीअरेंज कर लेते हैं। जब मैंने ऑर्थो को दोबारा से लिखा तो आपके पास क्या स्ट्रक्चर बनेगा, ऐसे बनेगा, कार्बन आपके पास है, इधर हाइड्रोजन है, इधर डबल बॉन्ड है, इधर आपके पास ऑक्सीजन है, ये आपके पास हाइड्रोजन है। तो जब आप इस मॉलिक्यूल के अंदर देखोगे, कार्बोनिल का ऑक्सीजन आपके पास और OH का हाइड्रोजन, इनके बीच में क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग एग्जिस्ट करती है। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग सेम मॉलिक्यूल के अंदर एग्जिस्ट करती है। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपको देखने को मिलती है, और इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से ही फर्दर एसोसिएशन नहीं हो पाता, क्योंकि अब आपके पास कोई भी साइट खाली नहीं बची, दोनों ने बॉन्ड बना लिया, अब आपके पास ये फर्दर आपके पास एसोसिएशन एसोसिएट कर ही नहीं पाएगा आपके पास। तो इसका मतलब क्या है कि फर्दर आपके पास आ, मतलब अलग से मॉलिक्यूल, अगला मॉलिक्यूल है वो आपके पास बना नहीं पाएगा, तो जैसा है वैसा का वैसा आपके पास रहेगा। अब देखो इधर देखो पैरा के अंदर, पैरा के अंदर क्या होता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, एक मॉलिक्यूल इसका, अगला भी एक मॉलिक्यूल आपके पास एग्जिस्ट एग्जिस्ट करेगा यहाँ पर, इनके बीच में क्या रहता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहती है। मतलब यहाँ पर इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आपको देखने को मिलती है, और इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है इसीलिए मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़ रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाई, फिर अगले ने इसके साथ बनाई, फिर अगले ने उसके साथ बनाई। तो यहाँ पर क्या है, एसोसिएशन आपके पास पॉसिबल है क्योंकि इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। यहाँ पर आपके पास इंट्रा इंटरमॉलिक्यूलर है, ऑर्थो के अंदर इंट्रामोलिकुलर आपके पास है, इसीलिए फर्दर एसोसिएशन को वो प्रिवेंट करता है। यही आंसर आपको यहाँ पर लिखना था। तो जब भी आपसे हाइड्रो सॉरी अगर आपसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग से कोई भी क्वेश्चन पूछता है तो हमेशा इसी तरह का रीजनिंग क्वेश्चन आपको बेटा देखने को मिलता है, ठीक है। एक बार फॉर्मल चार्ज के ऊपर भी एक क्वेश्चन पेपर का है, मेरे पास क्वेश्चन पेपर सामने रखा है और इसमें एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है तो मैं आपको लिख कर देती हूँ। आपके पास write the formal charge on the central oxygen atom in the O three molecule. इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके पास क्या बनेगा। ठीक है, अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ बात करेंगे।